नमस्कार दोस्तों, आज मैं फिर आपके सामने भारत के भूगोल में अपना अगला टॉपिक लेकर प्रस्तुत हूँ आपके सामने। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ कि सब अच्छे होंगे। ये जो पेंडेमिक चल रहा है, खैर अभी तो समाप्त होने की और अग्रसर है ये। ओके दोस्तों, तो अपना शुरू करते हैं आज का अपना टॉपिक। हमने अभी तक जो देखा है वो है भारत सामान्य परिचय, नामकरण, विश्व में स्थिति हम देख चुके हैं, अवस्थिति एवं विस्तार हो गया है, भारत स्थलीय सीमा, अंतर्राष्ट्रीय सीमाएं, पड़ोसी देश हो गया है। आज हम जाते जाते आपको एक क्वेश्चन भी पूछेंगे जो टॉपिक हो गया है उसमें से। तो आज अपना जो टॉपिक है वो है नंबर फोर, भारत तटीय सीमा। सबसे पहले अपन क्या देखेंगे आज? तटीय सीमा देखेंगे, Coastline. उसके बाद अंडमान और निकोबार की जो तटीय सीमा है उनको थोड़ा विस्तार से देखेंगे मैप के द्वारा, और लक्षद्वीप के साथ जो लक्षद्वीप की जो तटीय सीमा है उसको भी मैप के द्वारा देखेंगे, है ना। तो इसमें सब एट डिग्री नाइन डिग्री चैनल वगैरह सब बात करेंगे अपन, कोई भी चीज़ छूट नहीं पाएगी इसमें से। तो मैं आपसे यही बस एक रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप थोड़ा धैर्य बना के रख रखिए और बैठे रहिए, आराम से देखिए। जब भी आपको मन नहीं है तो आप वीडियो को पॉज कर दीजिए, बाद में देख लीजिए, लेकिन कंप्लीट ज़रूर देखिए, आपके सारे जो डाउट्स हैं वो क्लियर हो जाएंगे। मैं पहले आपको बता चुका हूँ कि यहाँ पर आपको N C R T plus N C E R T और इसके अलावा कुछ पब्लिकेशंस हैं जो कॉलेज लेवल पे चलते हैं, उन सब का जो समरी है या सब सब में जो बताया गया है वो सब आपको यहाँ डिस्कस किया जाएगा। फिर भी अगर आपको कुछ डाउट्स रहते हैं तो आप एमिनेंट क्लासेस के टेलीग्राम चैनल और एमिनेंट क्लासेस के ग्रुप में आप मैसेज द्वारा पूछ सकते हैं, आपके जो भी क्वेरीज होंगी उनका समाधान किया जाएगा। तो चलो दोस्तों शुरू करते हैं भारत की तटीय सीमा। भारत की तटीय सीमा। अच्छा दोस्तों, अभी बात करते हैं अपन भारत समुद्री क्षेत्र। भारत समुद्री क्षेत्र, भारत समुद्री क्षेत्र से पहले डिस्कस करते हैं अपन भारतीय उपमहाद्वीप के बारे में। भारतीय उपमहाद्वीप, भारतीय उपमहाद्वीप। देखो महाद्वीप आपको पता है कि ऐसा द्वीप जिसके चारों तरफ पानी हो, चारों तरफ क्या हो, पानी और बड़ा द्वीप हो, उसको महाद्वीप बोलते हैं, है ना। द्वीप छोटा होता है महाद्वीप का। और उपमहाद्वीप मतलब ये होता है कि एक ऐसा स्थान या एक ऐसी जगह जहाँ पर भी, जहाँ पर जो महाद्वीप के जो आइडेंटिफाई करने के तो तरीके हैं, जिसके चारों तरफ पानी होना चाहिए, दुर्गम इलाके होते हैं, तो भारत के पास चारों तरफ ऐसी परिस्थितियाँ हैं। अगर आप देखेंगे इसके उत्तर पश्चिम में, यहाँ पे अगर देखेंगे पाकिस्तान के साथ, तो यहाँ पे सुलेमान पर्वत श्रेणियाँ हैं। सुलेमान और हिंदूकुश जो पर्वत श्रेणियाँ हैं, सुलेमान और हिंदूकुश पर्वत श्रेणियाँ, सुलेमान और हिंदूकुश पर्वत श्रेणियाँ हैं। और उत्तर में अपन देखेंगे तो यहाँ पे हिमालय आ जाता है पूरा। हिमालय की जो नवीन वलत, सबसे नवीन वलित पर्वतमाला है हिमालय, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर देखेंगे तो पूर्वांचल की पहाड़ियाँ आ जाती हैं। पूर्वांचल, पूर्वांचल की पहाड़ियाँ यहाँ पर आ जाती हैं, पूर्वांचल की पहाड़ियाँ यहाँ पर आ जाती हैं। और इसके नीचे अगर अपन बात करेंगे तो ये अपना क्या जाता है, बंगाल की खाड़ी यहाँ पे है, बंगाल की खाड़ी। और बंगाल की खाड़ी के इधर भारत के नक्श मानचित्र के अपन देखेंगे तो भारत के पश्चिम में क्या है, अरब सागर है, अरब सागर है। और ये दोनों अरब सागर और बंगाल की खाड़ी किधर मिलते हैं, इधर नीचे हिंद महासागर में, ठीक है। तो अब आप देखेंगे कि भारत को वास्तव में एक उपमहाद्वीप देश कहा जाता है। भारत क्या एक उपमहाद्वीप है। और उपमहाद्वीप में कौन-कौन से देश इसके साथ आते हैं, तो पहला आ जाएगा आपका भारत, दूसरा अपन लेंगे इसमें पाकिस्तान को, भारत लेंगे, पाकिस्तान लेंगे, नेपाल होगा, भूटान होगा और बांग्लादेश। तो कुल पाँच देश हैं जो भारत उपमहाद्वीप में शामिल हैं। पाकिस्तान यहाँ पर है, ये नेपाल है, ये भूटान है। आपको मैं बार-बार कहता रहता हूँ कि आपको मानचित्र याद करने के लिए आपके पास एटलस होनी चाहिए, तब आपको मानचित्र याद होगा। और ये क्या है, भारत। तो पाँच देश हैं जिसमें जो उपमहाद्वीप में शामिल है। तो भारत एक उपमहाद्वीप है, क्योंकि उपमहाद्वीप इसलिए है क्योंकि भारत के चारों तरफ भी ऐसी परिस्थितियां हैं या फिर दुर्गम रास्ते हैं यहाँ पे आने के लिए। कुछ प्राचीन काल में अगर देखते हैं तो कुछ खैबर, बोमडिला और नाथुला दर्रा, ये कुछ दर्रे थे, इन्हीं से ही भारत में आया जा सकता था। बाकी इन दर्रों के अलावा बात करें तो किसी भी जगह से भारत में आने के, प्रवेश करने के जगह नहीं थी, ठीक है। तो अब हम देखते हैं भारतीय प्रायद्वीप। ओके, अभी आप जो ये देख रहे हैं गुजरात से लेकर दक्षिणी भारत जिसको बोलते हैं, दक्षिणी भारत, ठीक है, दक्षिणी भारत यहाँ तक टच करता है, वेस्ट बंगाल तक। तो ये जो क्षेत्र है वो किसमें क्या कहलाता है? प्रायद्वीप कहलाता है। तो भारत क्या एक प्रायद्वीप है। भारत का जो दक्षिणी भाग है वो क्या है? प्रायद्वीप है। दक्षिणी भाग क्या है? ये लगभग कर्क रेखा ऐसे निकल जाती है। ये कौन सी रेखा है? कर्क रेखा। तो भारत कर्क रेखा के, कर्क रेखा जो है भारत को दो बराबर भागों में बांटती है, उत्तर और दक्षिण। कर्क रेखा के दक्षिण में अगर बात करेंगे तो यहाँ पे उष्णकटिबंध रहता है और ऊपर उपोष्णकटिबंध रहता है। बाकी सब हम जलवायु में पढ़ेंगे। बात करते हैं प्रायद्वीप भारत की। तो प्रायद्वीप भारत, प्रायद्वीप क्या होता है? प्रायद्वीप का मतलब क्या होता है? प्रायद्वीप का मतलब ये होता है कि ऐसा भूभाग, क्या ऐसा भूभाग, अगर आपको आता है तो आप साथ साथ में बोलते रहिए, ऐसा भूभाग जिसके तीन ओर, तीन ओर क्या हो? पानी हो। तीन ओर क्या हो? पानी हो। तो अब आप देख सकते हैं पश्चिम, दक्षिण में और पूर्व में क्या है? पानी है। तभी भारत का जो दक्षिणी हिस्सा उसको क्या बोलते हैं? प्रायद्वीप भारत बोलते हैं। प्रायद्वीप भारत। प्रायद्वीप के साथ अपन एक शब्द और पढ़ लेते हैं, अंतरीप। क्या? अंतरीप। अंतरीप। अंतरीप का मतलब यह होता है कि भूभाग का ऐसा नुकीला हिस्सा या पतला या संकरा हिस्सा, मुख्य भूमि का, मुख्य भूभाग का पतला या संकरा हिस्सा जो पानी को टच करता है। तो भारत का जो कन्याकुमारी का जो है, कन्याकुमारी का कैप कमोरिन जिसको बोलते हैं अपन, क्या बोलते हैं? कैप कमोरिन। कैप कमोरिन ये यहाँ पर है, ये वाला हिस्सा जो है यहाँ पे एक तीखा सा नुकीला हिस्सा है, कैप कमोरिन, कन्याकुमारी इसको बोलते हैं। कैप, कैप का मतलब होता है अंतरीप। कैप का मतलब क्या होता है? अंतरीप, कैप, ठीक है। जैसे अफ्रीका, अफ्रीका महाद्वीप के नीचे कैप ऑफ गुड होप, जब वास्को डी गामा भारत आया था, भारत की खोज की थी उसने, तो वो Cape of Good Hope, okay, Cape of Good Hope, उत्तम आशा अंतरीप, कहाँ पे? साउथ अफ्रीका में, ओके। तो ये हो गया आपका अंतरीप, प्रायद्वीप, दोनों का कंसेप्ट क्लियर हो जाना चाहिए आपको। प्रायद्वीप और अंतरीप का दोनों का कंसेप्ट है वो क्लियर होना चाहिए कि प्रायद्वीप क्या होता है और अंतरीप क्या होता है, क्योंकि उसके बाद और भी आएंगे अपन ऐसे आ, कुछ वर्ड्स आएंगे जिनके कंसेप्ट करना बहुत ज़रूरी है। तो आज हमने देख लिया अभी तक उपमहाद्वीप क्या होता है, प्रायद्वीप क्या होता है, अंतरीप क्या होता है। और अभी ये बात करते हैं अपना जो मुख्य टॉपिक है, तटीय सीमाएं।
तो भारत भारत समुद्री क्षेत्र, तटीय सीमाओं की बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं तो ये कौन सा है? गुजरात। सबसे पहले क्या है? गुजरात। अब आप अच्छे से मैप को देखते रहिएगा क्योंकि यहाँ पर वन बाय वन जो भी डिस्ट्रिक्ट के नाम, जो भी स्टेट के नाम है वो आते रहेंगे, जो भी इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहेगी और लास्ट में आप एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसका, जो बाद में आपको रिवीजन करते समय सहायता करेगी। गुजरात है पहला, दूसरा महाराष्ट्र है, तीसरा बताइए क्या आएगा? कर्नाटक नहीं, गोवा आएगा पहले। चौथा का है कर्नाटक, पांचवा केरल, छः पे तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, आठ पे उड़ीसा और नौ पे पश्चिम बंगाल। तो नौ राज्य हैं, नौ राज्य हैं जिनको जो तटीय सीमा पर हैं। कितने राज्य हैं? नौ राज्य, भारत के नौ राज्य तटीय सीमा पे हैं, Coastline पर हैं। ठीक है, इसके बाद सबसे बड़ी सीमाएं, सबसे अपन सबसे पहले अवरोही क्रम देखेंगे इनका। ठीक है, अवरोही क्रम देखेंगे कि किसकी जो Coastline है सबसे ज़्यादा है, सबसे लंबी Coastline है। तो गुजरात को आपको देखते ही लग रहा है कि गुजरात सबसे नंबर वन पे है और दूसरा आपका आंध्र प्रदेश आएगा, सही है एकदम आंध्र प्रदेश। तीसरा आइडेंटिफाई कीजिए, तीसरा कौन सा हो सकता है? तमिलनाडु होगा। ठीक है, तीसरा तमिलनाडु। और चौथा क्या होगा आपका? महाराष्ट्र होगा, चौथा महाराष्ट्र। पाँच पे आपको मिलेगा केरला। ठीक है, पाँच नंबर पे किसका? केरल की, केरला की जो Coastline है वो बड़ी है। छः नंबर पे उड़ीसा है और सात पे कर्नाटका है, आठ पे पश्चिम बंगाल है और नौ पे गोवा है। ठीक है, तो अभी तक आपने देखा कि, कि कौन से राज्य की बड़ी है, तो अपन इसको एक बार लिख भी सकते हैं कि आ, किसकी Coastline बड़ी है। सबसे पहले क्या जाएगा आपका? गुजरात। दो नंबर पे आपका आ जाएगा आंध्र प्रदेश, तीन पे आपका आ जाएगा तमिलनाडु। देखिए नोट्स आप अपने खुद बनाइए, क्योंकि नोट्स जब आप बनाएंगे तो आपको याद हो जाती है। जब कोई चीज़ हम लिखते हैं तो याद हो जाती है, इसलिए आप नोट्स बनाइए। तमिलनाडु। चार पे आपका है महाराष्ट्र, महाराष्ट्र। पाँच पे आपका केरल, छः पे आपका उड़ीसा, सात पे कर्नाटक और आठ पे आपका है पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल और नौ पे क्या है? गोवा। ये तो हो गई राज्यों की बात। तो नौ राज्य हैं जो Coastline पर हैं। कितने राज्य हैं? नौ राज्य। अब बात करें कि केंद्र शासित प्रदेश कितने हैं जो केंद्र शासित प्रदेश, कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं जो Coastline पर आते हैं, ठीक है, Coastline पर आते हैं, ये देखना हमें, भारत की Coastline जो है उस पर स्थित हैं। तो सबसे पहले आपका क्या आ जाएगा, यहाँ पर क्या है, नंबर वन पे है एक दमन एंड दीव, गुजरात के आसपास में, गुजरात के नीचे क्या है, दमन एंड दीव, यहाँ पे दीव है, सॉरी, यहाँ अगर बात करेंगे तो दीव, यहाँ पर क्या होगा, दीव है, दमन यहाँ पर है, दमन है वो यहाँ पर मिलेगा, दमन यहाँ पे है और दीव यहाँ पे आइलैंड है एक छोटा सा दीव, ठीक है। इसके बाद पुडुचेरी, पुडुचेरी यहाँ पर है, पुडुचेरी, ठीक है, पुडुचेरी यहाँ पे क्या है, पुडुचेरी है, ठीक है, पुडुचेरी। पुडुचेरी के बाद थोड़ा सा एक लाइन बताऊंगा आपको मैं, पुडुचेरी तीन हिस्सों में है, वो सब थोड़ा सा बताऊंगा पुडुचेरी और दादरा नगर सब के बारे में जब अलग से अपन पढ़ेंगे तो उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। जब राज्यों के बारे में पढ़ेंगे कि भारत के राज्य और केंद्र शासित प्रदेश, तब पुडुचेरी, ठीक है। तो पुडुचेरी तमिलनाडु में आता है, ओके, तमिलनाडु में आएगा पुडुचेरी। उसके बाद बात करते हैं दो केंद्र शासित प्रदेश हैं जो भारत की Coastline पर तो नहीं है लेकिन भारत के हिस्से हैं, है ना। नंबर वन क्या है, ये अंडमान निकोबार, और दूसरा क्या है, लक्षद्वीप, लक्षद्वीप और अंडमान निकोबार द्वीप समूह है। तो हम वहाँ पर बहुत सारे द्वीप हैं। अंडमान और निकोबार लक्षद्वीप के बारे में विस्तार से एक अलग से स्लाइड्स हो गई, तो आप अभी ज़्यादा चिंता नहीं करें कि इसमें कुछ बता नहीं रहे हैं कि हमारा जो टॉपिक अभी तटीय सीमाओं का, इसलिए अभी अपन तटीय सीमाएं देख रहे हैं, ठीक है। अभी मैं आगे चलता हूँ दोस्तों, अभी इस तट की बात करते हैं कि कौन सा तट किस पर है, ठीक है, कौन सा तट कहाँ पर है। ये हो गया अंडमान निकोबार आपका, ये हो गया लक्षद्वीप, ये दोनों तटरेखा पर नहीं है लेकिन भारत का हिस्सा हैं। लक्षद्वीप और अंडमान निकोबार भारत का हिस्सा हैं, इसलिए इनकी भी Coastline है, उसको भी हम शामिल करते हैं, ठीक है। पुडुचेरी, दमन एंड दीव, ठीक है। तो मैं आपको आपको अलग अलग बताया कि दीव कहाँ और दमन कहाँ है, दोनों को अलग अलग बताया। और अभी दमन एंड दीव में दादरा और दादरा नगर हवेली का विलय कर दिया गया। दादरा नगर हवेली कहाँ थी? दादरा नगर हवेली महाराष्ट्र और गुजरात के बॉर्डर पर, महाराष्ट्र और गुजरात के बॉर्डर पर यहाँ एक छोटी सी प्लेस थी, ठीक है। वो बॉर्डर में, वो Coastline पे नहीं मिलेगी आपको, Coastline से थोड़ा अंदर है एकदम से बॉर्डर पे, जो दोनों का बॉर्डर टच करता है, महाराष्ट्र और गुजरात का जो बॉर्डर टच करता है वहाँ पर आपको मिलेगी दादरा नगर हवेली, और उसका विलय दमन एंड दीव में कर दिया गया है, ठीक है। जनवरी छब्बीस जनवरी 2020 से जो यूनियन टेरिटरीज हैं वो आठ हो गई हैं, पहले नौ हुआ करती थी, ठीक है, ओके। तो दोस्तों बात करते हैं आगे अपन। तो सबसे बड़ी अंडमान निकोबार की Coastline है, और दो नंबर अगर बात करते हैं अपन केंद्र शासित प्रदेश में कि सबसे बड़ी कौन सा केंद्र शासित प्रदेश है जिसकी Coastline है, तो नंबर वन पे अंडमान निकोबार है, और दो पे क्या है लक्षद्वीप अपना, दो पे लक्षद्वीप की आती है, और तीन पे बात करते हैं तो पुडुचेरी की आती है, और चार पे बात करेंगे तो दमन एंड दीव की आती है केंद्र शासित प्रदेशों में, ठीक है। तो केंद्र शासित प्रदेशों में सबसे बड़ी तटरेखा किसकी है? अंडमान निकोबार की। और पूरे राज्य और केंद्र शासित में बात करें कि पूरे राज्य और केंद्र शासित में, या क्वेश्चन ऐसा है कि भारत के राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में किस एक की सबसे बड़ी तटीय सीमा है, तटीय सीमा Coastline है, तटीय रेखा जो है, तो क्या बताओगे? अंडमान और निकोबार, अंडमान और निकोबार, क्योंकि इसकी लगभग साढ़े उन्नीस सौ के लगभग है, है ना। अभी आंकड़े आपके सामने आएंगे, आप थोड़ा एक एक को देख सकते हैं। और फिर आपका आता है गुजरात। तो अपन का सबका क्रम देखेंगे कौन सा क्या क्रम है और कुछ क्वेश्चंस किस प्रकार बन सकते हैं वो भी मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा, इसलिए इस वीडियो को आप अंत तक ध्यान से देखें, क्योंकि जो एग्जाम में क्वेश्चन आए हुए हैं उनके अकॉर्डिंग और जो आ सकते हैं वैसे क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे, ठीक है दोस्तों। तो तट की बात करते हैं, कच्छ का तट। कच्छ का तट क्यों बोलते हैं इसको? कच्छ का तट इसलिए बोलते हैं क्योंकि यहाँ पे क्या है, कच्छ बड़ा एक गुजरात का ज़िला है कच्छ, इसलिए, और यही यहाँ पे है, ये कच्छ का तट है, ठीक है, ये कच्छ का तट है, और यहाँ पे कच्छ की खाड़ी है, ये कच्छ की खाड़ी, ठीक है, कच्छ की खाड़ी कच्छ के तट के पास ही है, खाड़ी अलग से पढ़ेंगे, कच्छ का तट है। दूसरा काठियावाड़ तट, गुजरात के जो खंबात की खाड़ी के आसपास आप देख रहे हैं, ये काठियावाड़ तट है, काठियावाड़। तीसरा कोंकण तट, महाराष्ट्र गोवा वाला जो तट है वो क्या है, कोंकण तट, और कोंकण तट के नाम से कोंकण Railway भी है, और कोंकण Railway के सूत्रधार कौन होंगे सबको पता होगा, मेट्रोमैन, भारत के, भारत के मेट्रोमैन, भारत के मेट्रोमैन है ई श्रीधर, ई श्रीधर, भारत के मेट्रोमैन, ओके, भारत के मेट्रोमैन क्या है, ई श्रीधरन, श्रीधरन, ओके, ठीक है। तो ये कोंकण तट है। तो कोंकण तट में कौन सा आता है, गोवा, महाराष्ट्र। काठियावाड़ में गुजरात, कच्छ का तट भी गुजरात में आ जाता है। इसके आगे का जो तट है कनरा तट, कर्नाटक के नाम से कनरा तट। फिर केरल में कौन सा है? मालाबार तट। मालाबार के नाम से आप देखेंगे पैराशूट को जो कंपनी है, पहले नारियल का तेल आता था उसका मालाबार के नाम से आता था, मालाबार तट। उसके बाद कोरोमंडल तट पे कौन है? तमिलनाडु। कोरोमंडल तट तमिलनाडु। नेक्स्ट उत्तरी सरकार तट बोल दो या आंध्रा तट बोल दो या रॉयल सीमा तट बोल दो, आंध्र तट, उत्तरी सरकार तट या रॉयल सीमा तट, ये सब मिलके क्या है? आंध्र उत्तरी सरकार तट है। इसके बाद उत्कल तट, और उत्कल तट के बाद है वेंगा तट। ये तट हैं, इनके क्वेश्चन किस प्रकार आते हैं वो आप देखिए। इसमें क्वेश्चन ऐसे पूछा जाता है कि आ, कौन सा ग्रुप सही है या मिलान कीजिए, ठीक है। तो जैसे आपको यहाँ पे दे दिया मालाबार तट, मालाबार तट, कोरोमंडल तट, कोरोमंडल तट, वेंगा तट, वेंगा तट, और एक दे दिया आपको कोंकण तट, कोंकण तट। अब इसमें आगे जो बी पार्ट होगा उसमें आपको अलग अलग राज्यों के नाम दे देगा, जैसे मालाबार के सामने लगा देगा तमिलनाडु, तो आपको फाइंड आउट करना है कि सही या गलत है, है ना। कोरोमंडल तट के सामने लगा दिया केरला, या फिर मैच करने वाला भी हो सकता है, हाँ। वेंगा तट में पश्चिम बंगाल है, कोंकण में गोवा और महाराष्ट्र, ठीक है। इस प्रकार के क्वेश्चन आ सकते हैं इसमें, जो तट के क्वेश्चन हैं वो इसी प्रकार के आते हैं। कोरोमंडल तट पे कौन सा राज्य स्थित है, मालाबार तट पे कौन सा स्थित है, उत्तरी सरकार पे कौन सा है, उत्कल तट पे कौन सा है। और उत्कल तट के नाम से एक ट्रेन भी चलती है, उत्कल एक्सप्रेस, आपने सुना होगा, उत्कल एक्सप्रेस, ठीक है। तो उत्तरी सरकार का दूसरा नाम अपन क्या बोल देंगे? उत्तरी सरकार तट का दूसरा नाम क्या बोल देंगे? आंध्रा तट, आंध्र प्रदेश के नाम से है ना, आंध्र तट या रॉयल सीमा तट, रॉयल सीमा तट, ठीक है। अभी मैं सबको मिटा दे रहा हूँ। अब देखिए नेक्स्ट क्या है अपना, भारत के समुद्री तटीय राज्य। अब यहाँ पर आप देखिए आपके सामने एक नई स्लाइड्स आई है। तो नंबर वन पे क्या है? अंडमान निकोबार। नंबर वन पे क्या है जी? अंडमान निकोबार द्वीप समूह कितनी है? उन्नीस सौ बासठ किलोमीटर। बता रहा था आपको कि साढ़े उन्नीस सौ के लगभग है, उन्नीस सौ बासठ। तो नंबर वन पे क्या आ गया? अंडमान निकोबार किस पे आ गया? नंबर वन पे है। राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों में दोनों में बात करेंगे तो नंबर वन पे क्या है? अंडमान निकोबार है। और फिर अगर राज्य में बात करेंगे तो नंबर वन पे क्या है? गुजरात है, ठीक है, ये नंबर वन पे है राज्य में बात करेंगे तो। दोनों में बात करेंगे तो केंद्र शासित प्रदेश वाला अंडमान निकोबार, और राज्य में बात करेंगे तो गुजरात है एक नंबर पे। दो नंबर पे कौन सा आता है? आंध्र प्रदेश, ये आपको याद होना चाहिए, गुजरात तो है। दो नंबर पे क्या आता है? आंध्र प्रदेश, नौ सौ तिहत्तर लगभग है। फिर तीन नंबर पे तमिलनाडु। किसकी कितनी है ये याद रखने के लिए नहीं है, तुलना करने के लिए आपको बताया जा रहा है। इससे क्वेश्चन नहीं पूछते हैं क्योंकि हो सकता है घटती बढ़ती रहती हैं ये, ठीक है। तो आप इसको याद ज़्यादा नहीं, आप तो बस तुलना करने के लिए देख लीजिए। तमिलनाडु है, चौथा है महाराष्ट्र, पांचवा है केरल, छः पे उड़ीसा, सात पे कर्नाटक, आठ पे पश्चिम बंगाल।
आठ पे क्या है? पश्चिम बंगाल। वन मिनट, हाँ दोस्तों, तो आठ पे आपका था पश्चिम बंगाल और नौ पे क्या आ जाएगा आपका? गोवा। नौ पे क्या आ जाएगा? गोवा है, ठीक है, एक सौ इक्यावन किलोमीटर के साथ। और फिर तीन तीन जो केंद्र शासित प्रदेश हैं, लक्षद्वीप एक सौ बत्तीस, पुडुचेरी इकतीस, दमन एंड दीव सत्ताईस, ठीक है। ये बहुत छोटे छोटे हैं तो इनकी इतनी है, ठीक है। कुल जो सीमा है वो कितनी है? सात हज़ार पाँच सौ सोलह, सात हज़ार पाँच सौ सोलह पॉइंट साठ, सात हज़ार पाँच सौ सोलह है। इनमें से अगर अपन अंडमान निकोबार और लक्षद्वीप की निकाल देते हैं तो सीमा बचती है पाँच हज़ार चार सौ बाईस पॉइंट छः, तो उनकी कितनी हो गई? दो हज़ार चौरानवे किलोमीटर। किन की है? लक्षद्वीप और अंडमान निकोबार की। तो भारत के द्वीपों के साथ जो कुल तटीय सीमा वो कितनी है? सात हज़ार पाँच सौ सोलह है, सात हज़ार पाँच सौ सोलह। उसके बाद भारत की तटीय सीमा जिसमें जो द्वीप शामिल नहीं है, तो द्वीप कौन से हैं? लक्षद्वीप और अंडमान निकोबार दो द्वीप समूह, उनको हटा दो, तो दो हज़ार चौरानवे किलोमीटर जब हम हटा देंगे, ठीक है, तो कितना बचेगा? पाँच हज़ार चार सौ बाईस, पाँच हज़ार चार सौ बाईस किलोमीटर बचेगा। अब इसमें आप देख सकते हैं कि संख्या एक से नौ राज्यों को दर्शाती है, ठीक है, और रोमन संख्या जो वन टू थ्री फोर है ये केंद्र शासित प्रदेशों को दर्शा रही है यहाँ पर। तो यहाँ पर एक क्वेश्चन तो सबसे बड़ी से छोटी अवरोही क्रम में बताओ या आरोही क्रम में बताओ, ये तो आपको पता है, आप निकाल देंगे। केंद्र शासित प्रदेश अगर साथ में देगा तो भी आप बता देंगे। लेकिन एक दूसरा क्वेश्चन ये बनता है यहाँ पर कि पूर्वी तटीय सीमा, पूरी तटीय सीमा पर स्थित, पूर्वी तटीय सीमा पर स्थित राज्यों में से किस राज्य की सीमा, तटीय सीमा सबसे ज़्यादा है? राज्यों में से किस राज्य की तटीय सीमा सर्वाधिक है? तो आपका उत्तर क्या होगा? अब यहाँ पे आपको गुजरात नहीं करना है, तटीय सीमा पर बात करेंगे, राज्यों की बात कर रहे हैं तो आप करेंगे आंध्र प्रदेश। तो आपको इस प्रकार भी क्वेश्चंस देखना है, ओके, आंध्र प्रदेश। तो तटीय सीमा सर्वाधिक किसकी है? आंध्र प्रदेश। और इसी में अगर दो नंबर बात करेंगे पूर्वी राज्यों में तो आ जाएगा तमिलनाडु। कौन आ जाएगा? तमिलनाडु। तीसरे की बात करें तो आ जाएगा उड़ीसा, और चार पर बात करेंगे तो क्या आ जाएगा? पश्चिम बंगाल।
ऐसे ही पश्चिमी तटीय सीमा पर अगर बात करेंगे तो सबसे ज़्यादा गुजरात की है, कोई दिक्कत नहीं, नो डाउट। दूसरा महाराष्ट्र है, ओके। फिर तीन पे आएगा केरला, पश्चिम की बात करेंगे तो तीन पे क्या आ जाएगा? केरला। और चार पे क्या आ जाएगा आपका? कर्नाटक, और पाँच पे गोवा। तो पांच राज्य हैं जो पश्चिमी तट सीमा पर हैं और चार राज्य हैं जो पूर्वी तट सीमा पर। तो ये भी ध्यान रखना है कि कितने राज्य हैं जो पूर्वी तट सीमा पर हैं, कितने राज्य हैं जो पश्चिमी तट से तटीय सीमा पर हैं। और ऐसे दो केंद्र शासित प्रदेशों में जो केंद्र शासित प्रदेश सबसे ज़्यादा किसकी है? अंडमान निकोबार की है, दो पे लक्षद्वीप है, तीन पे आपका पुडुचेरी और चार पे आपका दमन एंड दीव है। ओके, दमन एंड दीव। तो ये होगी भारत की तटीय सीमा। अब भारत की तटीय सीमा के साथ जलीय सीमा के साथ जलीय सीमा कौन कौन साझा करता है वो थोड़ा सा देख लेते हैं। भारत की जलीय सीमा भारत एवं श्रीलंका के साथ क्या है? पाक की खाड़ी है, मन्नार की खाड़ी है, आदम का पुल है, पंबन द्वीप है। इसको डिटेल अध्ययन करेंगे। भारत एवं इंडोनेशिया के बीच क्या है? तो ग्रेट या महान चैनल। भारत और इंडोनेशिया के इंडोनेशिया के बीच क्या है? ग्रेट महान चैनल। भारत एवं म्यांमार के बीच क्या है? कोको स्ट्रेट। ओके, कोको जल संधि जो है वो भारत और म्यांमार के म्यांमार के बीच है। और भारत एवं मालदीव के बीच क्या है? एट डिग्री चैनल। जो एट डिग्री चैनल है वो किसके बीच है? भारत एवं मालदीव के बीच है, क्योंकि मालदीव और श्रीलंका हिंद महासागर में स्थित दो पड़ोसी देश हैं अपने। हिंद महासागर में स्थित पड़ोसी देश। तो जब पड़ोसी देश पढ़ेंगे हिंद महासागर और मालदीव, और इसके बारे में भी थोड़ा डिटेल से पढ़ेंगे जब अपन ये पाक की खाड़ी भारत श्रीलंका के बारे में अध्ययन करेंगे तब। तो ये आज का अपना जो टॉपिक था ये था भारत की तटीय सीमा। सबको समझ में आ गया होगा। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आप वीडियो को फिर देख सकते हैं। रिवीजन करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप कोई चीज़ पढ़ाई कर रहे हैं, किसी चीज़ को पढ़ रहे हैं, तो आप हर दो तीन से फिर एक सप्ते एक सप्ताह से उसके बाद आप एक महीने से उसका रिवीजन करते रहिए। और आपके भी जो एग्ज़ाम्स आने वाले हैं MPPSC, उस एग्ज़ाम में भी आपको ये ज्योग्राफी के जो टॉपिक्स मैं पढ़ा रहा हूँ वो आपको बहुत ही हेल्पफुल होंगे। इसलिए आप जुड़े रहिए एमिनेंट क्लासेस के साथ। और जाते जाते मैं आपको एक क्वेश्चन पूछता हूँ, इसका आंसर आप खोजेंगे। तो अपना क्वेश्चन है ये, भारत के पड़ोसी देशों के साथ सीमाओं की लंबाई का अवरोही क्रम कौन सा है? ठीक है, ऑप्शन है चीन, Pakistan, Bangladesh, Myanmar, Afghanistan, Bhutan. Option B जो है अफगानिस्तान, भूटान, म्यांमार, नेपाल, पाकिस्तान, चीन, बांग्लादेश। सी में बांग्लादेश, चीन, पाकिस्तान, नेपाल, म्यांमार, भूटान, अफगानिस्तान। और डी में है म्यांमार, चीन, पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश, अफगानिस्तान, भूटान। तो ये सब ये क्वेश्चन आपके लिए है और आज आप इसका आंसर कमेंट बॉक्स में लिख देंगे कि आपको कौन सा ऑप्शन इसका सही है। तब तक के लिए बाय बाय। और नेक्स्ट वीडियो में जब आएंगे तो अंडमान निकोबार और लक्षद्वीप के बारे में पढ़ेंगे। Thank you very much.